हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
और सीएम Arvind Kejriwal आज नई दिल्ली सीट से नामांकन भरेंगे। इसके पहले उनका रोड शो भी होगा। जिस जीप में Kejriwal road show करेंगे, देखिए कैसे इस जीप को तैयार किया गया है। संवाददाता अंजलि सिंह की इस रिपोर्ट में। तो आपको अंजलि की वो दिखाएंगे अंजलि की रिपोर्ट, लेकिन उसके पहले ये तस्वीरें एक बार देख लीजिए। यही जीप है, लगे रहो Kejriwal इस पर लिखा हुआ है। पार्टी ने इस बार नारा दिया है, Arvind Kejriwal के पांच साल का कार्यकाल पूरा होने के बाद लगे रहो Kejriwal, और इसी जीप में सवार होकर Arvind Kejriwal road show करते हुए नामांकन भरने के लिए जाएंगे। नई दिल्ली सीट से ही चुने गए थे Arvind Kejriwal और नई दिल्ली सीट से ही पर्चा भरेंगे वो इस बार भी। और देखिए जीप में सुरक्षा के और लिहाज से भी तमाम इंतजाम किए गए हैं, साथ में सुरक्षा होगी, तमाम पार्टी के कार्यकर्ता होंगे और इसी जीप में सवार होकर Arvind Kejriwal जाएंगे।
दिल्ली के मुख्यमंत्री और नई दिल्ली विधानसभा सीट से आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार Arvind Kejriwal आज अपना नामांकन भरेंगे। सिक्स फ्लैग स्टाफ रोड स्थित उनके आवास के बाहर इस समय हम मौजूद हैं, जहां पर उनके नामांकन से पहले जो रोड शो होगा उसकी तैयारियां शुरू हो गई हैं। ये जीप आप देख रहे हैं जिसमें रोड शो के दौरान ये जीप का जो काफिला है जिसमें Arvind Kejriwal सवार रहेंगे वो यहाँ पर तैयार खड़ी कर दी गई हैं। लगे रहो Kejriwal के पोस्टर से और Kejriwal के पोस्टर और झाड़ू के निशान के साथ इस जीप को सजाया गया है। और ऐसी ही करीब तीन से चार जीप बताई जा रही हैं जो इस काफिले में शामिल रहेंगी। और यहाँ पर फिलहाल सीएम आवास के बाहर इन जीप्स को खड़ा कर दिया गया है जिसमें कि मुख्यमंत्री भी सवार रहेंगे। साथ ही आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता भी इस रोड शो में शामिल होंगे। और अब गतिविधियां जो हैं वो बढ़नी शुरू हो गई हैं। ये जो नॉमिनेशन है दिल्ली के जो वाल्मीकि मंदिर है, नई दिल्ली विधानसभा क्षेत्र में ही ये वाल्मीकि मंदिर आता है, वहीं से Arvind Kejriwal ने पिछली बार जब 2015 में नॉमिनेशन भरा था तो उसी मंदिर से अपने रोड शो की शुरुआत की थी। और ये भी देखिए, ये भी एक संयोग है कि उस दिन भी 20 जनवरी का ही दिन था और आज भी तारीख वही है। और आज जब ये रोड शो वाल्मीकि मंदिर से शुरू होगा तो वहां से आगे होता हुआ पंचकुइया मार्ग से होता हुआ CP outer circle, CP inner circle और इसके बाद पटेल नगर मेट्रो स्टेशन के पास जाकर खत्म होगा। और उसके बाद Arvind Kejriwal अपना नामांकन भरेंगे। हालांकि पिछली बार जब ये रोड शो निकला था नामांकन से पहले तो देरी हो गई थी, जिसके चलते उनको अगले दिन नामांकन भरना पड़ा था। आज फिर से एक बार 20 जनवरी है और आज दिल्ली के मुख्यमंत्री फिर अपना नामांकन भरने निकलेंगे और उससे पहले तैयारियां शुरू हो गई हैं। कैमरा पर्सन प्रवीण दीक्षित के साथ अंजलि सिंह, ABP News, दिल्ली।